हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? अस्त ग्रहों पर हमारी चर्चा चल रही थी और हमने जाना किस तरह से अस्त ग्रह बहुत ही शुभ प्रभाव दे सकते हैं। होपफुली आपने वो वीडियो देखा होगा, नहीं देखा तो उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे जब किसी व्यक्ति की कुंडली में शनि अस्त पाया जाता है, यानी कि जब शनि और सूर्य के बीच में 15 डिग्री से कम का फासला हो, तब शनि किस तरह से और क्या-क्या पॉजिटिव रिजल्ट्स देता है। जैसा कि आप सभी को विगत है, शनि हमारे प्रोफेशन का कारक है और सूर्य हमारी आत्मा का कारक है। आप देखेंगे जब भी किसी व्यक्ति का शनि अस्त होगा, ऐसे लोग वर्क ओरिएंटेड मिलेंगे, अपने काम के प्रति पूरी तरह से ईमानदार और निष्ठावान, अपने काम को करने की, अपने काम के प्रति इन लोगों के अंदर एक जुनून होता है कि बस ये काम निपटाना है, करना है, अपनी जॉब के प्रति बहुत ही ज़्यादा समर्पित होते हैं। जनरली ऐसे लोग गवर्नमेंट जॉब या गवर्नमेंट से रिलेटेड किसी वर्क में मिलेंगे और बहुत ही अच्छे पॉलिटिशियंस ऐसे लोग पाए जाते हैं, क्योंकि सूर्य आपकी आत्मा है। आपकी आत्मा के अंदर नेचुरल क्वालिटी बढ़ गई शनि की। शनि की क्वालिटी 10 भाव की, प्रोफेशन की, इनकम की, यानी कि काम करना है, पैसे कमाना है, जन्मजात इन लोगों के ये गुण होते हैं। ये लोग अपने पिता के साथ भी अच्छा बिजनेस वगैरह कर सकते हैं। उनके जो फादर के वर्क होते हैं उससे रिलेटेड अक्सर ये लोग पाए जाते हैं। जैसे किसी के पिता किसी बिजनेस में है तो देखा गया है कि संतान भी उसी तरह के बिजनेस में होगी, या किसी के पिता किसी गवर्नमेंट रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करते हैं तो संतान भी उस तरह की किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करती होगी। बहुत ही ज़्यादा नेम फेम दिलाने वाला ये योग होता है। जनरली शनि और सूर्य का जब योग बनता है तो लोग इसको नेगेटिव कहते हैं। मैंने शनि सूर्य वाली वीडियो में आपको बताया था किस तरह से ये बहुत ही बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट देता है। नेम फेम इसलिए देता है क्योंकि शनि आपके प्रोफेशन का कारक है और प्रोफेशन पर जब सूर्य जैसे ग्रहों की दृष्टि पड़ती है, सूर्य लाइट है, गवर्नमेंट है, तब ऐसे व्यक्ति के प्रोफेशन में एक हाइट आ जाती है, एक चमक आ जाती है। ये योग वाले जातकों का थोड़ा सा अपने ब्लड रिलेशन वाले, यानी कि अपने रिश्तेदारों से, अपने बड़े भाई वगैरह से, अपने पिता वगैरह से थोड़ा सा मतभेद जरूर रहता है, ऐसा पाया गया है, क्योंकि ये दोनों नैसर्गिक रूप से शत्रु ग्रह भी माने गए हैं। तो इनकी फैमिली में किसी ना किसी तरह का डिस्प्यूट इस तरह का चलता रहता है। मगर ऐसा भी देखा गया है कि जब भी फैमिली में कोई परेशानी में होता है तो यही लोग सबसे ज़्यादा काम में आते हैं जिनकी कुंडली में शनि अस्त होता है या शनि सूर्य का संबंध होता है। कारण क्या है? शनि और सूर्य की जहां दुश्मनी है वहीं इनके एक क्वालिटी है, ये दोनों एक दूसरे को कभी कमजोर नहीं देख सकते। जहां सूर्य तुला राशि में नीच होते हैं वहीं शनि मेष राशि में नीच होते हैं, और ये दोनों ही ग्रह एक दूसरे का नीच भंग करते हैं, यानी कि एक दूसरे को परेशानी में नहीं देख सकते। अगर एक दूसरे को परेशानी में देखेंगे तो वहां जाकर उसकी उस परेशानी में हेल्प करेंगे, उसका नीच भंग करेंगे। और सेम क्वालिटी जब किसी व्यक्ति की कुंडली में योग मिलता है तो उसके अंदर पाई जाती है। इन लोगों को थोड़ा सा आईसाइट वगैरह की प्रॉब्लम अक्सर देखी गई है और संतान से रिलेटेड, पुरुष संतान से रिलेटेड समस्या इनको देखी गई है। संतान प्राप्ति में कई बार डिले हो जाता है इन लोगों को, या कोई संतान इनका साथ नहीं दे पाती, इस तरह की परेशानी अक्सर देखी गई है जब सूर्य और शनि का बहुत ही क्लोज रिलेशन बनता है। और थोड़ा सा इनको रीढ़ की हड्डी वगैरह में भी प्रॉब्लम अक्सर देखी गई है। तो इन प्रॉब्लम्स का ध्यान रखते हुए, इन समस्याओं को समझकर अपनी लाइफ अगर ये जिए तो बहुत ही अच्छा योग है। आप देखेंगे हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की कुंडली में भी शनि अस्त है और शनि के ऊपर सूर्य के इस प्रबल प्रभाव ने उनको कहां से कहां पहुंचा दिया। होपफुली आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह की ज्योतिष से जुड़ी अच्छी जानकारियों के लिए जुड़े रहिएगा astro sutra के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।